क्या आप भी अपने चेहरे को साप, गोरा और चमकदार बनाने के लिए ये सब करते हैं? अगर आप अपने चेहरे के लिए ये सब कर रही हैं तो अब आपको ये करने की जरुरत नहीं पड़ेगी मैं आपको एक ऐसी चीज के इस्तमाल के बारे में आज बताने जा रही हूँ जो आपके किचिन में ही मौजूद है जिसके इस्तमाल से आपका चेहरा निखर जाएगा नमस्कार आदाब मैं हूँ आपकी शुपचिन तक श्वैल जतिया की और ये वीडियो अंत तक जरूर देखे और अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब जरूर कर ले सुनकर दर्श को आपको ताजुब जरूर होगा कि बिना फेस वाश बिना किसी महंगी क्रीम के कैसे किसी का चेहरा साफ हो सकता है लेकिन मैं जो आज आपको उपाएब बताऊंगी उसे करने के बाद आप खुद कुछ दिनों में अपने चेहरे पर एक अलग बदलाव देखेंगे अगर आप पिंपल्स, डार्क स्पोट, सामना रंग, काले धब्बे और जुर्यों जैसी तमाम इसकिन प्रॉब्लम्स से जूज रहे हैं तो अपने किचिन से ये चीज निकाल कर अभी इस्तमाल करके देख सकते हैं और जिस चीज की मैं बात कर रही हूँ वो है हल्दी। हल्दी के बारे में बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई और हमारे तो भारत में हल्दी को बहुत तरह से इस्तमाल किया जाता है इसको एंटिबाइटिक और एंटिसेप्टिक दोनों माना गया है ये तबाव में भी इस्तमाल होती है और ये उप्टन में भी इस्तमाल होती है कोई शादी ऐसी नहीं होती भारत में जिसमें उप्टन का इस्तमाल ना हुआ हो उप्टन बनाने के बहुत सारे तरीके हैं लेकिन एक तरीका जो राजाओं महाराजाओं का रहा है वो उप्टन बनाते हैं तो 100 ग्राम इस रेशो से बनाते हैं 100 ग्राम हल्दी और 100 ग्राम सरसों सरसों उसे कहते हैं राई जिसका तेल हम इस्टमाल करते हैं सो ग्राम हल्दी, सो ग्राम सरसों और सो ग्राम गौन्ड मौरिंगा सफेद और सो ग्राम इसब गोल की भूसी इसको خوب बारीक पॉडर बना लेते हैं जिनके हालात अच्छे हैं वो लोग इसमें चंदन भी मिला सकते हैं चंदन का बुरादा बी सौ ग्राम के रेशियों से अगर इसे बना लिया जाए तो ये एक बहुत एहम या सबसे बहतर उप्टन माना जाता है और फिर आपको पता है कि ये शादियों में इस्तमाल होता है चेहरे की सफाई के लिए जिसम की सफाई के लिए बाकाइदा सफाई करता है हमारे चेहरे की और इसको खाया और लगाया जा सकता है ये बेपना ताकत वर एक पेस्ट है जो लोग जिसम पर लगाते भी है और एक से दो गिराम खा भी सकते है खाने का तरीका ये है कि अगर इसको खाया जाएगा तो इसमें अपनी जरूरत का मीठा मिला सकते है ताकि ये पेस्ट मीठा हो जाए या फिर इसे इसी तरह इतना सुखाया जाए कि ये पाउडर फॉर्म में दुबारा से आ जाए तो इसका एक या दो गिराम खाया भी जा सकता है अपने जिसम की ताकत के लिए बहुत ताकत वर नुसका है और हमारे चेहरे की सफाई के लिए इंटरनल और एकस्टरनल इसको इसको इस्तमाल कर सकते है उप्टन का तरीका तो सबको मालूम ही है कि चेहरे पर लगा के उसको रब करना पड़ता है हातों पर लगाना पड़ता है लेकिन खाने का तरीका यह है कि इसमें जब खाने के लिए बनाए तो इसमें राई कम डाले ताकि यह आसानी से सूख जाए लोग इसको पाउडर बना कर भी रख लेते हैं और एक से दो गिराम दूद के साथ लेना बेहिसाब सेहत का खजाना है तो दोस्तो आजमाए इस नुस्के को और अपनी स्किन को हेल्दी बनाए आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताए अपने सुझाव अपने विचार हमारे साथ शेयर जरूर करें एक बाप फिर से आप सभी के सामने हाजिर होंगी हकीम सहाब के एक और असरदार नुस्के के साथ तब तक के लिए रखी अपना ख्याल मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार